कल मैंने देखा आपको भी बुरा लगा मैं आपके कमरे में जब चाई पे ने आया आपने मेरे साथ अपना दुख शेर किया कि जब एल जी साब ने भाशन शुरू किया ये सारे खड़े हो गए नारे लगाने क्या कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो और पीछे से दो ज़ने कह रहे थे दारू की दुकाने बंद करो अब इनको भी नहीं पता है आज नारे किस चीज के लगाने हो उपर से आया तो था उपर से आया तो था तो दो ज़ने कह रहे थे दारू की दुकान बंद करो आगे वा वाले निकाबे आज कश्मीर आज कश्मीर वाला नारा लगाना हैं तो जैसे रैलियां होती हैं उसमें कुछ टीवी वाले माइक लगा देते हैं कि हाँ जी किसलिए आयो तो वो यू यू देखता है किसलिए क्या हाल बना दिया इनका इस लिए थोड़ी राजनी ते माय थे एक पिक्चर आई थी बंटी और बबली उस पिक्चर में एक सीन था कुछ लोग एक लेता के घर के सामने जाते हैं हमारी मांगे पूरी करो हमारी मांगे पूरी करो नहीं था बाहर आता क्या मांगे हैं तो सारे इक दूसरी की तरफ इनको पता ही नहीं क्या मांगे आज सारे देश की सारी भारते जंता पार्टी एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है गली गली में जाके पूरी सारी भारते जंता पार्टी देश में एक पिक्चर के पोस्टर लगा रही है इसलिए राजनिती करने आये थे पिक्चरों के पोस्टर अपने बच्चों को क्या जवाब दोगे, घर जाके बच्चे पूछेंगे, पापा क्या काम करते हो, पिक्चरों के पोस्टर लगाता हूँ आठ साल केंद्र सरकार चलाने के बाद अगर किसी देश के प्रधानमंत्री को विवेक अगनी होत्री के चर्णों में शरन लेनी पड़े तो इसका मतलब उस प्रधानमंत्री ने आठ साल में कोई काम नहीं किया अगर किसी प्रधानमंत्री को कह रहे है कश्मीर फाइल्स टैक्स फ्री करो अरे यूट्यूब पे डाल दो फ्री फ्री हो जाएगी टैक्स फ्री क्यों करा रहे हो इतना ही तुमको शौक है विवेक अगनी होत्री को बोलो यूट्यूब पे डाल देगा सारी पिक्चर फ्री है सारे जोने देख लेंगे कि दिन के अंदर टैक्स फ्री की क्या जरूरत है यूट्यूब पे क्यों नहीं डल कल एक मैंने अख़ पार में पड़ा हर्याना के अंदर भारते जंता पार्टी का ये मले था उसने का आज मैं पार्क के अंदर इसकी फ्री स्क्रीनिंग करूंगा तुरंत विवेक अगनी होत्री का ट्वीट आया खट्र साब के खट्र साब देखो ये फ्री में कर रहा है इसको बोलो टिकेट लेके करेगा भाई साब कश्मीरों कश्मीरी पंडितों के नाम पे कोई कुछ लोग करोडों करोडों रुपए कमा रहे हैं और तुम लोगों को पोस्टर लगाने का काम दे दिया आंखे खोलो क्या कर रहे हो तुम लोग वो करोडों कमा गया कश्मीरी पंडितों के नाम प भेड़ बक्रियों के तरह हांक रखा है पूरे बीजेपी वालों को भेड़ बक्रियों के तरह हांक रहे हैं एक दिन बोले तीन काक्रिशी कानून लेके आए हैं बहुत शांदार हैं और फिर नीचे मेसेज आया भी सारे जन्हें तारीफ परो मोदी जी के सारे बोले वाह मोधी जी वाह क्या मास्टर स्ट्रोक है और मेरे को याद है इसी सदन के अंदर इन लोगों ने उन तीनों कानून की खुब तारीफ की थी बोले क्या मास्टर स्ट्रोक है और क्या शांदार कानून लेक्या है एक साल के बाद फिर आया वे तीनों कानून वाप अब ते आपने वापस ले दिया, देश को बचा लिया, क्या मास्टर सो, क्या हाल वना दिया आप लोगों का यार, फिर थोड़े दिन बाद बोले भी दारू की दुकानों के खिलाफ करो, फिर सारे जैने, दारू की दुकान बंद करो, दारू ठीक हो गई इप दिल्ली में, आजकल तो शोर नहीं करते हैं तुम लोग आप कश्मीर फाइल आ गई पहले कृशी कानूद रोज काम दे रखा है तुमको कुछ ना कुछ उपर से आ जाता है काम दे रखा है आप दारू की दुकाने मेरा एक ही निवेदन है मेरे BJP के साथियों से आप तो अपनी ही हो थोड़ा देश के बारे में सोचो हिटलर भी जो था वो कम से कम अपने चमचों को नौकरी देता था रोजबार देता था ही त्यास उठाके पड़ो उसने रोजबार तो दिया था। इन्होंने क्या दिया आपको, आपके बच्चों को नौकरी दी, आपके घर में कोई खाने पिने का इंतिजाम करा, आपकी बिजली का इंतिजाम करा, केजरी वाल काम आता है आपके, आपके भी घर के बिजली फ्रीक रखी है, दिल्ली के बारा लाख बच्चों को नौकरी दी मैं बीजेपी के सारे कारे करताओं से कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो बीजेपी के सारे सपोर्टर्स को कहना चाता हूं थोड़ा सा दिमाग खोलो ये भेड़ चाल बंद करो भेड़ बक्रियों की तरह हां करें ये आपको ये सब बंद करो दिमाग खोल के सारे जन तरौ पो इज्जट मिलेगी सम्मान मिलेगा आपसे कते जुटे नारे निलेग वाएंगे अभरा जूटे और पोस्टर भी नारे चूटी फिल्मों के और जो भी करना हूँ कम से कम यार ये पिक्चर का प्रोमोशन करना तो बंद करो ये गंदे लगते हो तुम लोग अच्छी शोभा नहीं देता आप लोगो को यार आप अच्छे आदमी हो कुछ करने आये थे राजनीते में कहा पिक्चर के पोस्टर और प्रोमोशन करने में लगा दिया उन्होंने एक चिठी लिख दी चुनावायोग को कि हम तीनों M.C.D. को यूनिफाय कर रहे हैं इसलिए चुनावायोग उन्हे चुनाव टाल दिया कल को दिसंबर में गुजरात के चुनाव हो रहे हैं अब जनता कह रहे हैं ये गुजरात हारेंगे अब अगर ये गुजरात हारेंगे तो ये दस दिन पहले चिठी लिख देंगे चुनावायोग को कि हम गुजरात को और महाराश्टर को एक कर रहे हैं इसलिए गुजरात के चुनाव टाल दो गुजरात के चुनाव टल जाएंगे अगली बार ये लोग सबा हारेंगे चिठी लिख देंगे जी ये पार्लेमेंटरी फॉर्म आफ सिस्टम बड़ा खराब है हम प्रेजिडेंशल फॉर्म आफ सिस्टम ला रहे हैं समविधान बदर रहे हैं चुनाव टाल दो चुनाव टल जाएंगे क्या मजाद बना रखा है इनोंने नोटंकी कर रखी है इनोंने भारत जनतंत्र है देश ये बरदाश्त नहीं करने वाला जो इनोंने नोटंकी कर रखी है कहते हैं हम दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है हम तो जी दुनिया की सबसे छोटी पार्टी है दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, दुनिया की सबसे छोटी पार्टी से ड़के बाग गई, क्या कायर हो यार, हिम्मत है तो, हिम्मत है तो चुनाओ लड़के दिखाओ वीजे भीवालो, मान जाएंगे तुम, हिम्मत है तो चुनाओ लड़के दिखाओ, कहते हो 56 इंच का सीना है नहीं तो मान लो 56 इंच का सीना नहीं है जूट है यह